हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है EDUCATION BITE पर। कैसे हो आप सभी? उम्मीद करती हूँ कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे। आज मैं आपकी Sanskrit विषय की क्लास लेकर के आई हूँ, जिसमें मैं आपको 2019 का जो आपका प्रश्न पत्र है इसका कंप्लीट सॉल्यूशन कराने वाली हूँ। तो आप लोग फटाफट से क्लास को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा और सभी लोग जो है वो क्लास से जुड़ जाइए। इससे पहले भी मैंने आपको Sanskrit विषय के previous year question paper solve करवा दिए हैं। अगर आपने क्लासेस नहीं देखी हैं तो चैनल पर आपको Playlist मिल जाएगी, वहाँ से उन क्लासेस को देख लीजिए। चलिए शुरू करते हैं आपके फर्स्ट क्वेश्चन से। देखिए पहला क्वेश्चन क्या पूछा गया था, और जो नए जुड़ रहे हैं चैनल से वो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आने वाली क्लासेस जो है वो आप सभी को मिलती रहेंगी। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन देखिए क्या पूछा गया है। पिपीलिका शब्द का अर्थ है तितली, चिड़िया, चींटी या फिर कोयल। पिपीलिका का मतलब होता है चींटी। चींटी की Sanskrit होती है क्या? पिपीलिका। तो ये क्वेश्चन आपको वेरी शॉर्ट में भी मिल सकता है कि चींटी की Sanskrit लिखिए इस प्रकार से। अगला प्रश्न है, एकोनविंशति पद संख्या का बोधक है। एकोनविंशति, विंशति का मतलब क्या होता है? बीस। और मैंने आपको बताया था एकोन का मतलब होता है एक कम कर देना, तो बीस में से एक कम करोगे कितना आएगा? उन्नीस। तो एकोनविंशति का मतलब क्या होगा? उन्नीस। तो आंसर रहेगा आपका बी ऑप्शन सही। इसके बाद थर्ड है आपका असमान शब्द में विभक्ति और वचन है। द्वितीय विभक्ति एक वचन, तृतीय विभक्ति बहुवचन, चतुर्थी विभक्ति एक वचन या फिर द्वितीय विभक्ति बहुवचन। असमान तो देखो अस्मद, युष्मद और तत्, इन तीनों सर, सर्वनाम रूपों के जो आपके शब्द रूप हैं उनको अच्छे से याद करो। अस्मद, युष्मद और तत्, इनसे क्वेश्चन बहुत आता है। अस्मद का जब आप पढ़ेंगे एक वचन का तो उसमें आपका चलेगा अहम माम मया मह्यम मत मम मयि, ठीक है। तो अहम माम, माम क्या है? द्वितीय का एक वचन। तो यहाँ पर मैं सभी के आंसर लिखती हुई चलूंगी। द्वितीय का एक वचन क्या होगा? माम। इसके बाद चतुर्थी का एक वचन क्या मिला? अहम माम मया मह्यम, ये हो गया मह्यम, ठीक है। द्विवचन कहीं दिए ही नहीं है, बहुवचन की लाइन पढ़ लीजिएगा कैसे चलती है। वयम अस्मान अस्माभिः अस्मभ्यम अस्मत् अस्माकम अस्मासु। अस्मान कहाँ मिला? द्वितीया का बहुवचन, वयम अस्मान। तो आपका आंसर जो है वो सही हो जाएगा डी ऑप्शन। द्वितीया का बहुवचन है अस्मान। तृतीया में क्या आ जाएगा? अस्माभि। तो ये भी यहाँ पर मैं रूप लिख देती हूँ अस्माभि। क्लियर है।
चलिए फोर्थ क्वेश्चन पर आते हैं। पा धातु का लंग लकार मध्यम पुरुष द्विवचन में रूप होगा। लंग लकार पहले तो आपको पता होना चाहिए कौन से काल को बताता है, तो लंग लकार जो है रिप्रेजेंट करता है भूतकाल के बारे में। और भूतकाल में जब शब्द रूप चलते हैं, आपके धातु रूप चलते हैं, शब्द रूप नहीं धातु रूप, तो वहाँ पर आ लग जाता है। जैसे पठ धातु के चलेंगे तो कैसे चलेंगे? अपठत। इसके बाद अपठताम, अपठन, ये हो गया प्रथम पुरुष में। मध्यम पुरुष में कैसे आएगा? अपठः, अपठतम, अपठत। यहाँ पर हलंत नहीं लगती, बस इतना ही अंतर है। इसके बाद आपका क्या पूछा था? मध्यम पुरुष का द्विवचन। तो मध्यम पुरुष का द्विवचन क्या है? अपठत। लेकिन आपसे पा धातु का पूछा है, तो पा धातु का मतलब होता है पीना, और इसके जब रूप चलते हैं तो चलता है पिबत करके। तो यहाँ पर क्या बन जाएगा? अ पि ब तम, ठीक है, अपटतम अपिबतम, सेम सेम है ना, ऐसे रिलेट करके याद करना। तो आपका क्या रहेगा उत्तर सही? बी ऑप्शन। आपको सिर्फ पठ धातु के याद करने हैं, बाकी सभी के आप बना लोगे पठ धातु से ही, ठीक है। पांचों लकारों में याद कर लीजिएगा, लट लकार में भी, लुट लकार में भी, लोट में भी, विधिलिंग, और आपका एक और बचा कौन सा? लंग लकार, ठीक है। फिफ्थ क्वेश्चन है आपका, उत्तम पुरुष से संबंधित सर्वनाम है, उसका, तुम्हारा, मैं या फिर वे। तो आपको पता है कितने पुरुष हैं Sanskrit में? तीन पुरुष हैं। प्रथम पुरुष जो किसको बताता है? अन्य पुरुष के बारे में, जैसे कि आप किसी और के बारे में बात कर रहे हैं तो उसको रिप्रेजेंट करता है प्रथम पुरुष, इसमें आपका आ जाएगा वह। इसके बाद होता है मध्यम पुरुष, ये बताता है श्रोता के बारे में, इसमें आता है तुम। इसके बाद होता है उत्तम पुरुष, ये बताता है वक्ता के बारे में, जिसमें आता है मैं या फिर हम। इसमें तुम आप दोनों हो सकते हैं, ठीक है। तो बताइए उत्तम पुरुष में कौन सा सर्वनाम आ रहा है? मैं। तो इस हिसाब से कौन सा ऑप्शन सही सही रहेगा? सी ऑप्शन, ठीक है। चलिए, उम्मीद है कि आप सभी के फाइव के फाइव जो एमसीक्यू क्वेश्चन है वो सही रहे होंगे। अब हम आते हैं अति लघुत्तरीय प्रश्नों पर। पहला प्रश्न है आपका सिक्स, Sanskrit में लिंग कितने प्रकार के होते हैं, नाम लिखिए। Sanskrit में जो लिंग हैं वो तीन प्रकार के होते हैं, कौन-कौन से? पुल्लिंग, स्त्रीलिंग और नपुंसकलिंग। पुल्लिंग क्या होते हैं? तो पुल्लिंग वे आपके शब्द होते हैं जो पुरुष जाति का बोध कराते हैं। स्त्रीलिंग क्या होते हैं? तो जो स्त्री जाति का बोध कराते हैं वो स्त्रीलिंग शब्द होंगे। नपुंसकलिंग क्या होंगे? जो ना तो पुरुष जाति का बोध कराए ना ही स्त्री जाति का, वो होते हैं नपुंसकलिंग शब्द।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, लट लकार का प्रयोग किस काल के लिए किया जाता है? तो आप सभी जानते हैं लट लकार का प्रयोग हम किसके लिए करते हैं? वर्तमान काल के लिए करते हैं। तो इसका आंसर रहेगा सही वर्तमान काल। एट्थ क्वेश्चन है, गम धातु के प्रथम पुरुष बहुवचन का रूप लंग लकार में क्या होगा? लंग लकार का बताना है। जस्ट अभी मैंने आपको लंग लकार बताई थी और क्या पूछा है यहाँ पर? गम धातु प्रथम पुरुष बहुवचन। तो यहाँ देखिए प्रथम पुरुष का बहुवचन क्या है? अपठन। गम धातु में ये जाकर के क्या बन जाएगा? गम का चलता है गच्छत करके, तो यहाँ पर बन जाएगा अगच्छन। क्लियर है? सेवेंथ और एट्थ दोनों क्वेश्चन के आंसर देख लीजिएगा। लट लकार का प्रयोग हम वर्तमान काल के लिए करते हैं, इसी प्रकार से आंसर लिखना। गम धातु लंग लकार प्रथम पुरुष का जो वचन बहुवचन है वो है आपका अगच्छन। सिर्फ इतना ही आंसर लिखना है। इसके बाद यहाँ मैंने गम धातु के आपके सभी पुरुष के रूप लिख दिए हैं। प्रथम पुरुष में चलेगा अगच्छत, अगच्छताम, अगच्छन। मध्यम में अगच्छा, अगच्छतम, अगच्छत। उत्तम में अगच्छम, अगच्छाव, अगच्छाम। मैंने यहाँ तीनों उसके लिखे। एग्जाम में आपको ऐसा नहीं करना है, एग्जाम में जितना पूछा जाए सिर्फ उतना ही लिखना है। क्लियर? नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, Sanskrit में वचन कितने प्रकार के होते हैं? तो सभी जानते हो Sanskrit में कितने वचन होते हैं? तीन होते हैं, एक वचन, द्विवचन और बहुवचन। बालकहे शब्द में प्रयुक्त विभक्ति और वचन है। बालकहे, रामहे कहाँ मिलता है? तृतीया विभक्ति बहुवचन में। ठीक है, तो आपका सही क्या हो जाएगा इसमें? सॉरी, विभक्ति कौन सी हो जाएगी? तृतीया विभक्ति। और वचन कौन सा हो जाएगा? बहुवचन। नव, नवनीतम शब्द का हिंदी अर्थ है नवनीत। नवनीत किसको बोलते हैं? माखन को। तो इसका हिंदी अर्थ क्या हो जाएगा? मक्खन। इन तीनों के आंसर कैसे लिखने हैं देख लीजिए। Sanskrit में वचन तीन प्रकार के होते हैं, एक वचन, द्विवचन और बहुवचन। जो एक का बोध कराए वो एक वचन होता है, जो दो संख्याओं का बोध कराता है वो द्विवचन, और जो दो से अधिक संख्याओं का बोध कराते हैं वो होते हैं आपके बहुवचन। बालके शब्द में तृतीय विभक्ति बहुवचन है। राम के शब्द रूप बहुत अच्छे से रट्टा मार लीजिए, जब आपको कोई शब्द रूप याद ना हो तो वहाँ पर ट्रिक के तौर पर आप राम के लगा सकते हो। क्लियर? इसके बाद नवनीतम शब्द का हिंदी अर्थ होता है मक्खन। यहाँ पर आपके सभी जो अतिलघुत्तरीय प्रश्न थे वो कंप्लीट हुए हैं और उम्मीद कर रही हूँ कि सारे अतिलघुत्तरीय आपके सही रहे होंगे। अब हम आते हैं लघुत्तरीय प्रश्नों पर, जिसमें आपका सबसे पहला प्रश्न है, दा धातु लट लकार में रूप लिखिए। दा धातु का लट लकार में रूप लिखिए। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, दा धातु से क्वेश्चन आजकल बहुत पूछा जा रहा है आपके सेमेस्टर में, तो अच्छे से तैयार कर लो इसको। देखिए इस प्रकार से टेबल बनाकर लिखेंगे तो थोड़ा अच्छा इम्पैक्ट पड़ता है। अ, कैसे चलेगा आपका प्रथम पुरुष में ददाति दत्तः ददति, मध्यम पुरुष में ददसि दत्था दत्त, और उत्तम पुरुष में ददामि दद्वः दद्म। ये वाला बहुत पूछा जाता है, बहुत ज़्यादा।
क्योंकि हम यहाँ पर पठति पठता पठंती कर देते हैं। ददति दत्ता ददंती, ददंती नहीं होता, ददति होता है। ये आपका यूपी टेट में भी पूछा जा चुका है एक बार, दा धातु का बहुवचन। ये वाला बहुत इंपॉर्टेंट है, अच्छे से इसको याद रखना। ये आपका एमसीक्यू में डीएलएड में भी पूछा गया है क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित इस श्लोक का अर्थ हिंदी में लिखिए। परित्राणाय साधूनां विनाशाय च दुष्कृतां धर्म संस्थापनार्थाय संभवामि युगे युगे। ये आपका गीता का है और यहाँ पर भगवान ये कह रहे हैं परित्राणाय साधूनां, साधुओं के कल्याण के लिए, विनाशाय च दुष्कृताम और दुष्टों का विनाश करने के लिए, धर्म संस्थापनार्थाय धर्म की स्थापना के लिए युगों युगों में वो अवतार लेते रहते हैं। इस प्रकार से आप लिख सकते हैं सज्जन पुरुषों की रक्षा के लिए, यानी कि साधुओं की रक्षा के लिए, दुष्कर्मियों का विनाश करने के लिए और धर्म की स्थापना के लिए मैं श्री कृष्ण युगों युगों से प्रत्येक युग में प्रकट होता हूँ या फिर अवतार लेता हूँ। ये आपका गीता में कहा था इन्होंने। एक श्लोक आएगा ही आएगा, इसलिए जो श्लोक मैंने आपको और सूक्तियाँ करवाई हैं, श्लोक और सूक्तियों को अच्छे से तैयार कर लो। इसके बाद फोर्टीन क्वेश्चन देखिएगा, निम्नलिखित शब्दों का अर्थ हिंदी में लिखिए। शशकः, द्राक्षः, वृषभः और चिक्रोडः। शशकः का मतलब होता है खरगोश, द्राक्षा का मतलब होता है अंगूर। द्राक्षा फलम लिख के आ जाए तब भी वो अंगूर ही रहेगा। वृषभः का मतलब होता है बैल और चिक्रोडा का मतलब होता है गिलहरी। गिलहरी की Sanskrit कभी-कभी पूछ लेते हैं, इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है। गिलहरी की Sanskrit क्या रहेगी? चिक्रोडा। और चिक्रोडा की हिंदी भी आ जाती है, उल्टा पुल्टा करके पूछ सकते हैं ये। फिफ्टीन क्वेश्चन है, एक से दस तक की गिनतियों को Sanskrit में लिखिए। मोस्ट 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 इंपॉर्टेंट, क्योंकि एक से दस तक, दस से बीस तक, पंद्रह से बीस तक ऐसी गिनतियाँ हर बार पूछी जाती हैं, इसीलिए एक से लेकर के बीस तक की गिनतियों को अच्छे से तैयार कर, कर लो। यहाँ से Sanskrit में गिनती लिखने को आएंगी ही आएंगी, वो भी दो नंबर में फिक्स है ये नंबर, तो अच्छे से इसको तैयार कर लो, लिख लिख के देख लेना ताकि हलंत की विसर्ग की गलतियाँ ना हो। एक की हो जाएगी एक दो की दो, इस प्रकार से लिख सकते हो, ठीक है। वो तो टाइपिंग में आ गया, आप ऐसे लिख दीजिएगा दो। तीन की त्रेहा, चार की चत्वारः, पाँच की पंच, छः की षट, सात की सप्त, आठ की अष्ट, नौ की नव और दस की दस, ठीक है। एक से दस तक पूछी थी तो दस तक ही मैंने लिखी हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Sanskrit शिक्षण में श्रव्य दृश्य सामग्री की क्या उपयोगिता है, संक्षेप में लिखिए। Sanskrit शिक्षण में श्रव्य दृश्य सामग्री की उपयोगिता निम्नलिखित है।
छात्र को सक्रिय रखने में उपयोगी है। छात्रों को सरलतापूर्वक व रोचक तरीके से सिखाने में उपयोगी है। छात्रों के अधिगम स्तर को उच्च व स्थायी बनाने में उपयोगी है। आपको पता है जब श्रव्य दृश्य सामग्री का प्रयोग करते हैं तो जो अधिगम रहता है वो स्थायी हो जाता है, बच्चों को काफ़ी टाइम तक चीज़ें याद रहती हैं, तो स्थायी बनाने में भी उपयोगी है। छात्रों की विषय वस्तु में रुचि जागृत करने में उपयोगी है। उच्चारण संबंधी अशुद्धियों को दूर करने में हम इसका उपयोग करते हैं। पाठ्य वस्तु को सजीव रूप से दर्शाने के लिए भी हम इसका प्रयोग करते हैं। जब आपको हो सकता है आपको जैसे बच्चों को फलों के नाम, सब्जियों के नाम लर्न कराने हो तो आप चित्र के माध्यम से, चार्ट के माध्यम से उनके सामने प्रस्तुत करिए और वो चित्र को देखते हुए उनको याद करते हुए चलेंगे और आसानी से उनको याद हो जाएगा। जैसे आपने छोटे पे देखा होगा, जो छोटे बच्चे होते हैं ना, जिनको लिखना भी नहीं आता है और पढ़ना भी नहीं आता है, तो एक बुकलेट सी आती है जिसमें चित्र बने होते हैं, नीचे नाम लिखे होते हैं, तो उनकी मम्मी या उनके पापा उनको जब बताते हैं आम, अमरूद, तो वो उसको देख देख के वहाँ फिंगर रख के पढ़ते जाते हैं। उनको नहीं पढ़ना आता कि भाई नीचे आम लिखा है तो वो आम पढ़ रहे हैं, नहीं, वो जो चित्र बना हुआ है आम का उस पर फिंगर रख रहे हैं और बोल रहे हैं ये आम है या ये हाथी है। वो फिंगर रखते हुए मतलब वो चित्र पहचान रहे हैं कि हाँ ये चीज़ ये है। तो इसीलिए हम यहाँ मॉडल या फिर चार्ट का प्रयोग करते हैं। और पद्य, श्लोक आदि को कंठस्थ कराने में भी हम श्रव्य जो सामग्रियाँ होती हैं, रेडियो, टेप रिकॉर्डर हो गया, इन सभी का प्रयोग करते हैं ताकि बच्चों को क्या हो, चीज़ें, कविताएँ हो जाएँ या फिर श्लोक हो जाएँ Sanskrit में, ये कंठस्थ हो जाएँ। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, तत् सर्वनाम शब्द का रूप स्त्रीलिंग के प्रथमा और द्वितीय विभक्ति में लिखिए। तत् जो है, तत्, तत् के जो रूप हैं वो आपके तीनों लिंगों में चलते हैं, ये चीज़ हमेशा ध्यान रखना। देखिए तत् के कैसे चलेंगे, तत् के देखो स्त्रीलिंग में भी चलते हैं, पुल्लिंग में भी चलते हैं, नपुंसकलिंग में भी चलते हैं, तो तीनों में आपको याद करने पड़ेंगे, बस थोड़ा सा डिफरेंस है। स्त्रीलिंग में आपका चलेगा सा ते तहा और द्वितीय विभक्ति में ताम ते तहा, प्रथमा द्वितीय के पूछे थे दोनों के लिख दिए, सा ते तहा ताम ते तह। नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित वाक्यों का Sanskrit में अनुवाद कीजिए। मैं प्रतिदिन विद्यालय जाता हूँ, तुम कहाँ रहते हो, श्याम पैर से लंगड़ा है, ठीक है, पैर से लंगड़ा है और पेड़ से फल गिरते हैं। देखिएगा कैसे बनेंगे। मैं प्रतिदिन विद्यालय जाता हूँ, मैं की Sanskrit हो जाएगी अहम, प्रतिदिन की प्रतिदिनम, विद्यालय की विद्यालयम, जाता हूँ, ये आपका लट लकार का वाक्य है। अहम क्या है, ये आपका उत्तम पुरुष एक वचन है, इसीलिए क्रिया भी आ जाएगी उत्तम पुरुष के एक वचन की। गच्छति गच्छता गच्छन्ति, गच्छसि गच्छता गच्छत गच्छामि, तो लगा है गच्छामि, वाक्य बन जाएगा अहम प्रतिदिनम विद्यालयम गच्छामि। तुम कहाँ रहते हो, तुम की Sanskrit त्वम, कहाँ के लिए कुत्र, और रहने की होती है वस धातु।
ठीक है, वस रूप कैसे चलेगा? देखो ये भी लट लकार का है और तो तुम शब्द है ये मध्यम पुरुष एक वचन का है, तो वस धातु का मध्यम पुरुष एक वचन ढूंढिए क्या बनेगा? पठति पठता पठंती, वस वसति वसता वसंती। इसके बाद मध्यम पुरुष में कैसे चलते हैं पठ के? पठसी पठता पठत, तो वस धातु के कैसे चलेंगे? वससी वस्था वसत, तो वससी मध्यम पुरुष एक वचन, तुम के साथ आएगा वससी, तो आपका बनेगा त्वम कुत्र वससी। ठीक है, श्याम पैर से लंगड़ा है, श्याम की श्यामा पैर से, जिस अंग में विकार होता है उसमें तृतीया विभक्ति का एक वचन लगा देना है। पैर में विकार है, पैर, पैर की संस्कृत होगी पाद, और पाद में जब आप लगाएंगे इसका तृतीया एक वचन तो बनेगा पादेन, तो आपका आएगा श्यामः पादेन खंजः अस्ति। ठीक है, लंगड़े की खंजा और अस्ति मीन्स है। पेड़ से फल गिरते हैं, पेड़ से फल अलग हुए हैं, पेड़ में क्या है? अपादान कारक है। कर्ता ने कर्म को करण से संप्रदान के लिए अपादान से अलग होने के अर्थ में, यानी कि फल जो है वो अलग हो गए हैं पेड़ से, तो पेड़ में आएगी पंचमी का एक वचन, पंचमी का एक वचन। राम का होता है रामात, इसीलिए पेड़ का हो जाएगा वृक्षात। पेड़ की संस्कृत क्या होती है? वृक्ष, तो उसका लग जाएगा वृक्षात। तो वृक्षात फल, फलम फले फलानि, गिरते हैं कई सारे हैं ना, तो फलम फले फलानि लग जाएगा। और पतति पततः पतंति, तो वृक्षात फलानि पतंति। ये ध्यान रखना, यहाँ पर जो क्रिया दी है वो कैसी है, ऐसे हो पेड़ से फल गिरता है तब तो बनेगा वृक्षात फलम पतति, लेकिन पेड़ से फल गिरते हैं तो बनेगा वृक्षात फलानि पतंति, क्योंकि कई सारे फल हैं, बहुवचन है, इसीलिए पतंति लगेगा। क्लियर है, समझ में आया? यहीं पर आपका ये पेपर कंप्लीट हो गया है। और क्लास को लाइक ज़रूर करिएगा, आपको पता है कि मेहनत करते ही कम से कम एक लाइक तो आपका डिज़र्व करते ही हैं, तो लाइक करिए और कमेंट करके बताइए कि क्लास आप सभी को कैसी लगी। चलिए तो मिलेंगे फिर आपकी नेक्स्ट क्लास में। Thanks for watching and please like, share and subscribe my channel. Bye bye, take care.